गुम है किसी के प्यार में के सेट पर लगी आग, सिलेंडर फटने से हुआ हादसा। sohaib abrahim ने fans को किया शुक्रिया। टीवी का फेमस शो गुम है किसी के प्यार में को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। मुंबई के गोरेगांव में स्थित गुम है किसी के प्यार में के सेट पर एक बड़ा हादसा हो गया। दरअसल इस शो के सेट पर सिलेंडर फटने से आग लग गई है। यह घटना करीब चार बजे की है। आग इतनी भीषण थी कि आसपास मौजूद सेट भी इनकी चपेट में आ गए। इस त्रासदी में तेरी मेरी दूरियां और अजूनी जैसे सीरियल्स के सेट भी प्रभावित हुए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो हादसे के वक्त सेट पर करीब 2000 से भी ज्यादा लोग मौजूद थे। हालांकि गनीमत ये रही कि इस घटना में अभी तक किसी के भी घायल होने की कोई भी खबरें सामने नहीं आई हैं। सोर्सेस की माने तो वक्त रहते फायर ब्रिगेड की टीम घटनास्थल पर पहुंच गई, जहां उन्होंने मौके पर बचाव कार्य भी शुरू कर दिया। ये न्यूज मिलने के बाद अजूनी के लीड एक्टर sohaib abrahim के fans उनके लिए काफी ज्यादा परेशान थे। अब एक्टर ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो मैसेज स्टोरी के थ्रू fans को सारी update शेयर की। शोएब ने बताया कि हाँ, गुम है किसी के प्यार के सेट के साथ-साथ उनके भी सेट पे काफी नुकसान हुआ है, लेकिन पूरी टीम ने एक साथ मिलकर काफी अच्छा काम किया और आग को जल्द बुझाने में कामयाब हुए और वो बिल्कुल सेफ और ठीक है, किसी को कोई चोट भी नहीं आई। बस सेट को काफी बड़ा लॉस हुआ है। शोएब ने अपने fans को thank you भी कहा जो लगातार उनके लिए परेशान थे और उन्हें मैसेजेस कर रहे थे। वेल, आपका इस पूरी update पर क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।